नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप CTET SANSKRIT PEDAGOGY के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला देखने जा रहे हैं। SANSKRIT PEDAGOGY सीरीज की ये प्रमुख बारहवीं वीडियो है। अगर आप SANSKRIT PEDAGOGY के साथ साथ सीटेट अपर प्राइमरी और प्राइमरी में पूछे जाने वाले सभी सब्जेक्ट्स के कंप्लीट पेडागॉजी के साथ साथ सीटेट दिसंबर 2021 और प्रीवियस ईयर अपर प्राइमरी और प्राइमरी सभी शिफ्टों के कंप्लीट पेपर सॉल्यूशन को डिटेल में देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के बाद इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा सीटेट, यूपी टेट और सुपर टेट की बेहतरीन तरीके से तैयारी करने के संदर्भ में। चलिए दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया है, उपचारात्मक शिक्षण यानी कि रेमेडियल टीचिंग के बारे में हमसे पूछा जा रहा है कि रेमेडियल टीचिंग क्या करता है। देखिए, सबसे पहले बच्चे को कॉन्सेप्ट कोई पढ़ाया गया, उस कॉन्सेप्ट में हो सकता है कि बच्चे को कोई समस्या आ रही हो, तो उस समस्या की पहचान, उस कठिनाई की पहचान करने के लिए हम लोग बच्चे का डायग्नोस्टिक टेस्ट करते हैं, जिसे निदानात्मक परीक्षण कहा जाता है। और निदानात्मक परीक्षण में समस्या की पहचान होने के बाद बच्चे का उपचारात्मक शिक्षण किया जाता है, यानी रेमेडियल टीचिंग किया जाता है। तो रेमेडियल टीचिंग होने के बाद से यानी बच्चे का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। जब बच्चे को दिक्कत को हम लोग पहचान करके बच्चे को पुनः शिक्षण किए, यानी बच्चे का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, यानी अब उसका आउटपुट बढ़ जाएगा, यानी उसका परफॉर्मेंस बढ़ जाएगा। ठीक है, तो रेमेडियल टीचिंग क्या करता है, बच्चों की उत्पत्ति निष्पादन को बढ़ा देता है। देखिए ऑप्शन नंबर एक में इसी की बात की गई है, छात्राः स्वनिष्पादन उन्नतये सहायम लभन्ते, यानी कि बालकों के स्व मतलब कि अपना और निष्पादन मतलब कि उनका प्रदर्शन या फिर आउटपुट, उसमें उन्नति यानी बढ़ा दे, बढ़ाने में सहायता प्रदान करता है। विकल्प नंबर एक बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, दिल मांगे मोर इति विज्ञापन वाक्यम कस्य उदाहरणम, यानी कि देखिए दिल ये मांगे, ये दोनों हिंदी का शब्द है, लेकिन जो मोर है ये इंग्लिश का शब्द है, ये वाला मोर है, मोर मतलब कि ज़्यादा, यानी कि दिल ज़्यादा मांगता है, उस सेंस में ये आया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए दो शब्द हिंदी के और एक शब्द इंग्लिश का प्रयोग किया गया है। ये क्या है, ये देखिए जो ये हिंदी के आप शब्द देख पा रहे हैं, इसको हम लोग कोड बोलते हैं, क्योंकि चिन्हों के माध्यम से ही तो हम लोग शब्दों को लिख रहे हैं। जैसे कि मान लीजिए देवनागरी लिपि में हिंदी लिखा जाता है, तो ये द लिखा हुआ है, तो द क्या है, ये चिन्ह है, यानी कि कोड के सेंस में आप समझ सकते हैं। उसके उसके ऊपर क्या है, छोटी ई की मात्रा है, फिर ल है, दिल हो गया, फिर म है, फिर आ की मात्रा है, फिर बिंदी है, फिर ग है, तो ये सब क्या है, चिन्ह है, यानी जिसे हम लोग कोड बोलते हैं। और हिंदी के साथ साथ इंग्लिश पे ट्रांसफर हुआ गया है, यानी कि ये स्विच किया गया है, यानी कि ये क्या है, कोड स्विचिंग, इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। जैसे कि मैं आपको एक उदाहरण दूं, मैं आप सभी को सीटेट की प्रिपरेशन करा रहा हूं। If you will go through all the videos of CTET pedagogy, you will get a good marks in CTET दिसंबर 2022। यानी कि मैं पहले आपको एक ही कॉन्सेप्ट पढ़ा रहा था, एक ही कॉन्सेप्ट बता रहा था कि मैं आपको सीटेट की तैयारी करा रहा हूं, और उसके बाद कुछ समय बाद मैं आपको इंग्लिश में बोलने लगा। यानी कि क्या कर रहा था, मैं कोड को स्विच कर रहा था। यानी कि एक ही कॉन्सेप्ट को बताने के दौरान, एक ही बात के दौरान दो भाषाओं के कोड्स को प्रयोग करना कोड स्विचिंग कहलाता है। और यही प्रश्न में भी पूछा गया था। देखिए, दो शब्द हिंदी के और एक शब्द इंग्लिश का बोला गया है, यानी कि ये क्या है, कोड स्विचिंग है। ऑप्शन नंबर एक कोड व्यत्ययम इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, कथनम पठत, यानी कि दिए गए स्टेटमेंट को पढ़िए। यावत छात्राः प्राचुर्येन ना पठन्ति ते धारा प्रवाहकम भवितुम ना अहरन्ति। यानी कि ये कहा जा रहा है कि स्टेटमेंट ये दिया गया कि जब तक छात्र प्रचुर मात्रा में यानी बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं पढ़ लेते तब तक वो धारा प्रवाह नहीं हो सकते किसी भी भाषा में। एतत् पठनस्य किम प्रकारम निर्दशति, पठन का ये प्रकार किस तरफ इशारा करता है, किस तरफ निर्देशित करता है। तो देखिए, प्रचुर मात्रा में पढ़ने की बात की गई है, ठीक है, प्रचुर मात्रा में पढ़ने की बात की गई है, यानी विस्तृत पठन की बात की गई है। जब ज़्यादा मात्रा में आप पढ़ते हैं तो क्या करते हैं, विस्तृत पठन करते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर चार यहां पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट जवाब हो जाएगा, विकल्प नंबर चार सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, भाषा अधिग्रहण युक्ति ही केन प्रतिपादितम, यानी कि एल ए डी की बात की गई है, लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस, ये किस किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया ये शब्द, तो ये नॉम चॉम्स्की के द्वारा प्रतिपादित किया गया। विकल्प नंबर तीन इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट होगा। अगला प्रश्न पूछा गया है, स्वराघातस्य आरोहणम अवरोहणम किम कथ्यते, यानी कि स्वर पर जो घात दिया जाता है, यानी कि जैसे मैं बोल रहा हूं, कभी क्या हो रहा है, मेरी आवाज में ऊंचा स्वर में बोल रहा हूं, कभी धीरे बोल रहा हूं, तो ये आरोहण यानी कि उच्च स्वर और अवरोहण यानी कि धीमा स्वर, ये क्या कहा जाता है। तो देखिए, कभी भी अपने बातों को हम लोग अगर और ज़्यादा प्रभावी ढंग से रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो कई बार हम लोग हमारे आवाज़ों में उतार होता है और कई बार हमारे आवाज़ों में थोड़ा सा गिरावट होती है, थोड़ा धीमे हम लोग बोलते हैं, तो इसे हम लोग क्या बोलते हैं, उतार चढ़ाव। इसी उतार चढ़ाव को हम लोग इंटोनेशन बोलते हैं या फिर इसी को हिंदी में अनुतानम बोलते हैं। ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, वैज्ञानिकाः किमर्थम कथयन्ति यत् शिशुभ्यः सह वार्तालापः महत्वपूर्णः, यानी कि हमसे ये पूछा जा रहा है कि वैज्ञानिक ऐसा क्यों कहते हैं कि शिशुओं के साथ, बच्चों के साथ बातचीत करना, वार्तालाप करना बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए, जब बच्चा परिवार में पहली बार जन्म लेता है तो उसके पास अपनी कोई भाषा नहीं होती है। वो जितना हम उससे ज़्यादा इंटरेक्ट करेंगे वो हमारे द्वारा बोली जा रही भाषाओं को हूबहू वो अनुकरण कर रहे होते हैं। यानी कि कहीं ना कहीं देखिए, भाषा बच्चे अर्जित कैसे करेंगे, परिवार में माता-पिता के संपर्क में आने की वजह से और परिवार के अन्य सदस्यों के संपर्क में आने की वजह से उनकी भाषा का हूबहू अनुकरण बच्चे कर रहे होते हैं। इसलिए वैज्ञानिक ये हमसे कहते हैं कि बच्चों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वार्तालाप करना चाहिए ताकि बच्चों को वर्णों को सीखने में मदद मिले, क्योंकि बच्चों से जितना ज़्यादा हम लोग वार्तालाप करेंगे उतना जल्दी बच्चे बोलना सीखेंगे, उतना जल्दी बच्चे उन वर्णों का अनुकरण करके छोटे-छोटे पहले वर्ण बोलेंगे, म म प प, इस प्रकार से, उसके बाद से वर्णों को जोड़ करके छोटे-छोटे शब्द बोलने लगेंगे, मामा पापा, उसके बाद से इन शब्दों को मिला करके वाक्य बोलना सीखेंगे। यानी कि ये क्या कर रहा है, वार्तालाप क्या कर रहा है, बच्चों को जो वर्ण होते हैं, जो ध्वनि होते हैं, उनको सीखने में मदद करता है। तो देखिए ऑप्शन नंबर चार तीन में इसी की बात की गई है, अयम मतलब कि यह भाषायाः ध्वनि शिक्षणम आरभते, यानी कि यह बच, बच्चों के भाषा ध्वनि शिक्षण का आरंभ होता है, यानी बच्चों के भाषा ध्वनि शिक्षण में मदद करता है। ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, अधोलिखितेषु शिशु वाक संबंधम पदम अस्ति, यानी कि निम्नलिखित में से बच्चे के बोलने से संबंधित पद कौन सा है? तो बच्चे के बोलने से संबंधित बैबलिंग है, जल जलपनम, इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। विकल्प नंबर दो सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, गुरमीत महोदयाः स्वछात्रान् कोविड नाइन्टीन इति आपदा विषये कथयितुम् इच्छति, यथा छात्राः ताम आधृत्य कानिचिद् वाक्यानि लिखितुं शक्नुयुः, गुरमीत महोदयाः करणीयाः। यानी कि हमसे ये पूछा जा रहा है कि गुरमीत महोदया जो एक शिक्षिका हैं, अपने छात्रों को कोविड नाइन्टीन विषय पर, यानी कि कोविड नाइन्टीन विषय पर, आपदा पर कुछ कहने के लिए बोलती हैं, ठीक है। उसके बाद से वह उनके कुछ महत्वपूर्ण विचारों को लिखने के लिए बोलती हैं, वाक्यों को लिखती हैं, ठीक है, लिखने के लिए बोलती हैं। गुरमीत महोदय क्या कर रही हैं? तो देखिए उन्होंने क्या किया, बच्चों को अपने मौलिक विचार, और जो बच्चों का मौलिक विचार होता है वो क्या होता है, उनका अनुभव होता है, यानी बच्चों के मौलिक विचार को एक्सप्रेस करने का मौका दिया है गया है शिक्षिका के द्वारा, यानी कक्षा में प्रत्येक बच्चे को इस आपदा पर उनका अनुभव क्या रहा इसके बारे में शेयर करने के लिए बोला गया, और महत्वपूर्ण जो उसमें वाक्य थे, महत्वपूर्ण जो विचार थे, उसको ब्लैक बोर्ड पर लिखने के लिए कहा गया है। तो दिए गए ऑप्शन में देखिए चौथा इसी के बारे में कहा जा रहा है, छात्रान महाआपदा कालस्य अनुभवानी अभिव्यक्तुम कथ्यते, यानी कि छात्रों को महाआपदा काल पर अपने अनुभव को अभिव्यक्त करने के लिए कहा गया है। प्रमुख अभिव्यक्तिन श्यामपट्टे लिखितुम कथ्यत, यानी कि प्रमुख अभिव्यक्ति यानी प्रमुख विचारों को श्यामपट्ट यानी कि ब्लैक बोर्ड पर लिखने के लिए निर्देशित किया गया। विकल्प नंबर चार बिल्कुल अप्रोप्रिएट है, यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, ईशा महोदयाः द्वितीय कक्षायाः छात्रान् वस्तूनां चित्राणि प्रदर्शयति, तत्पश्चात सा स्पष्टतया उच्चारण स्वरेण च तेषां नामानि उच्चारयति, इदं कृत्वा। यानी कि हमसे ये बोला जा रहा है कि ईशा महोदया जो कि दूसरी कक्षा की शिक्षिका हैं, वह छात्रों को कुछ वस्तुओं के चित्र को दिखाती हैं, उसके बाद वो स्पष्ट रूप से उच्च स्वर में उस शब्द का, उस वस्तु का नाम उच्चारित करती हैं, ऊँचे स्वर में उस वस्तु का नाम उच्चारित करती है। मतलब पहले चित्र दिखाती हैं, फिर उसके बाद से उसका नाम ऊँचे स्वर में बताती हैं। इदम कृत्वा, यानी कि ये क्या करेगा, तो देखिए जो शिक्षिका हैं वह छात्रों को नवीन शब्दों के ज्ञान को बढ़ाने के लिए इस प्रकार का कार्य कर रही हैं, क्योंकि बच्चे प्राइमरी स्तर के हैं। बच्चे क्या होता है, जब तक मूर्त अवस्था में चीज़ों को नहीं देखेंगे तब तक नहीं सीख पाएँगे। इसीलिए एनसीएफ बोलता है कि बच्चों को परिवेश से जोड़ करके बताना है। अब ये संभव नहीं है कि बच्चे को कुत्ते, बिल्ली, गाय ये सभी कक्षा में लाया जाए। इस वजह से उनका प्रतीकात्मक चित्र बच्चों को दिखाया जा रहा है। और बच्चों को जैसे मान लीजिए कक्षा में बिल्ली का एक चित्र दिखाया गया और उसके बाद से बच्चे को उसका नाम बताया गया कि ये बिल्ली है या कैट है, तो यही सी टीचर कर रही हैं, उस वस्तु का चित्र पहले बच्चों को दिखा रही हैं, चित्र दिखा दिया गया और उसके बाद से उच्च स्वर में उसका नाम बताया जा रहा है, बिल्ली उच्चारित किया जा रहा है। तो ये क्या करेगा, बच्चों में ज्ञानवर्धन में सहायता करेगा, क्योंकि बच्चे कक्षा दो के हैं और बच्चे मूर्त अवस्था में ही चीजों को देख करके सीख पाएँगे। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर टू में देखिए, सा छात्रान नवीन शब्दानाम ज्ञानवर्धनम इच्छति, यानी कि सा मतलब कि वह वह शिक्षिका जो है वह छात्रों को नवीन शिक्षा, नवीन शब्द, नए शब्दों के ज्ञानवर्धन को बढ़ाना चाह रही हैं। विकल्प नंबर दो यहाँ पर बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और यही इसका सटीक जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, डैश सिद्धांतः वर्णयति यत् कथम पाठकाः पाठस्य अवबोधनाय स्वपूर्वार्जित ज्ञानेन सह पाठ स्थित सूचनानां संयोजनम कुर्वन्ति। यानी कि ये कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत यह वर्णन करता है कि जो पाठक है उसका पाठ का जो अवबोध है, अवबोध यानी कि संज्ञान, पाठ का जो संज्ञान है वह उसके स्व यानी उसके स्वयं के पूर्व अर्जित ज्ञान और पाठ में स्थित सूचना के संयोजन पर निर्भर करता है। तो देखिए बच्चा क्या होता है कि जो कुछ भी नया चीज देख रहा है तो सबसे पहले वो उसको अपने माइंड में स्टोर करने से पहले, उस इंफॉर्मेशन को प्राप्त करने से पहले उसको कैटेगराइज कर रहा होता है। कैटेगराइज करना यानी कि उसको व्यवस्थित करना। जैसे कि मान लीजिए बच्चे को देखेंगे तो ये प्रश्न जीन पियाजे के अनुसार पूछा गया, मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूं। तो जीन पियाजे ने बच्चों को क्या बताया था कि बच्चे के माइंड में विभिन्न प्रकार के सेट ऑफ इंफॉर्मेशन बटे हुए जिसे हम लोग स्कीमा बोलते हैं। मान लीजिए बच्चे को एक टेबल दिखाया गया, एक बच्चे को रोटी दिखाया गया और एक बच्चे को पेंसिल दिखाया गया। तो बच्चा ये समझ रहा है कि टेबल क्या है, ये कोई वस्तु है, और रोटी क्या है, ये खाने की वस्तु है, और पेंसिल क्या है, ये लिखने की वस्तु है। तो बच्चा इसको इसकी कैटेगरी के हिसाब से इसको कैटेगराइज करके अपने स्कीमा में सेव कर रहा होता है। यानी कि प्रत्येक जो स्कीमा होगा, स्कीमा मतलब कि सेट, एक तरीके से आप बॉक्स समझ लीजिए, जिस प्रकार से आपके मोबाइल में विभिन्न प्रकार के फोल्डर्स बने हुए हैं, जैसे कि मोबाइल में एम पी थ्री का अलग फोल्डर होगा, इसके बाद से वीडियो क्लिप्स का अलग फोल्डर होगा, आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट का अलग फोल्डर होता है, यानी जितने भी प्रकार के इंफॉर्मेशन होंगे सबको स्टोर करने के लिए अलग-अलग फोल्डर बने होते हैं। उसी प्रकार से बच्चों के भी माइंड में इंफॉर्मेशन को रिसीव करने के लिए अलग-अलग कैटेगरी के हिसाब से अलग-अलग फोल्डर बने हुए हैं। ठीक है, इसे जीन पियाजे ने स्कीमा का नाम दिया था। ठीक है, तो वहीं हमसे प्रश्न में पूछा जा रहा है कि बच्चों के पूर्व अर्जित ज्ञान, अब जो बच्चे का पूर्व अर्जित ज्ञान हो चुका है वो बच्चे का अनुभव हो चुका है, और बच्चा जब उसके बारे में पहले से जान रहा है यानी उसके स्कीमा में वो इंफॉर्मेशन सेव है, तो वो इंफॉर्मेशन और जब नया पाठ में सूचना को वो देखता है और उसके बाद से संयोजन करता है तो वो कैसे होगा? वो स्कीमा के माध्यम से होता है। कैसे स्कीमा के माध्यम से? क्योंकि बच्चा अपने माइंड में पहले से जो इंफॉर्मेशन को सेव रखा है उसी से तो कंपैरिजन करेगा कि यानी कि नया पार्ट जो पढ़ रहा है वो उससे रिलेटेड है या फिर दूसरा कोई नया स्कीमा बनाना पड़ेगा। यानी कि जाहिर सी बात है जब उस इंफॉर्मेशन से रिलेटेड होगा तो उसी स्कीमा में उस इंफॉर्मेशन को रखेगा, और अगर कैटेगरी अलग होगी तो हो सकता है कि एक नए इंफॉर्मेशन को सेव करने के लिए एक नया स्कीमा बनाना पड़े। तो ये किससे रिलेटेड है? ये स्कीमा से रिलेटेड है। यही प्रश्न में हमसे पूछा गया था, तो ऑप्शन नंबर तीन स्कीमा इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। दोस्तों SANSKRIT PEDAGOGY के महत्वपूर्ण प्रश्नों की ये श्रृंखला आपको कैसी लगी कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाने के संदर्भ में। अगर आप सीटेट अपर प्राइमरी और प्राइमरी सभी सब्जेक्ट्स के कंप्लीट पेडागॉजी के साथ सीटेट प्रीवियस ईयर दिसंबर 2021 और अपर प्राइमरी और प्राइमरी के सभी शिफ्टों के कंप्लीट पेपर सॉल्यूशन को डिटेल में देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा सीटेट, यूपी टेट और सुपर टेट की बेहतरीन तरीके से तैयारी करने के संदर्भ में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।